2023 में बॉस इंडियन सिनेमा में पूरी तरह साउथ डायरेक्टर्स ने रूल किया है। चारों तरफ बॉलीवुड को आंखें दिखा के डांट रहे हैं लोग। लेकिन एक नाम है जो बाप का, भाई का, बेटे का, सबका बदला लेके बॉलीवुड को उन सबके आगे ले जाके खड़ा कर सकता है। नाम तो सुना ही होगा, द rajkumar hirani, वो डायरेक्टर जिसका रिकॉर्ड इंडियन सिनेमा में 100% सक्सेस का है, जीरो फ्लॉप्स। और इस बार जो न्यूक्लियर बॉम्ब पब्लिक के सर पे फटने वाला है उसका नाम है dunki, जो बादशाह shahrukh khan की हैट्रिक फिल्म हो सकती है। एक साल 3000 करोड़। फिल्म का trailer आया और जैसी उम्मीद थी काफी लोगों को ये एकदम ठंडा, बोरिंग, लंबा और शायद किसी को डिजास्टर भी फील हो सकता है। यही तो rajkumar hirani चाहते हैं। आपकी सोच जहाँ पे खत्म होती है ना, वहां से हिरानी साहब सोचना शुरू करते हैं। trailer में सिर्फ ये चार फ्रेम देख लो तुम, इसके बाद अपने आप आइडिया लग जाएगा कि फिल्म में ऐसा बहुत कुछ होगा जो किसी ने दूर दूर तक सोचा भी नहीं है। विजुअल्स देख रहे हो तुम, एकदम टॉप लेवल। पता नहीं एक ही फिल्म में कितने देश घूम के आएंगे हम लोग बिना टिकट और वीजा के पैसे दिए। ये अगर वीडियो नहीं सिर्फ फोटो भी होता ना तो भी देखकर दिमाग में एक्साइटमेंट आ जाता। अलग कहानी छुपी है हर फ्रेम के अंदर। इंटरनेट है ना आपके पास, अभी जाके संजू, पीके, इवन 3 Idiots किसी भी फिल्म का trailer देख लो, उसमें कुछ भी नहीं दिखेगा। जबकि इन फिल्मों के अंदर क्या-क्या नहीं देखा है हमने, हमारी रियल लाइफ को चेंज करने की ताकत मिली है ऐसे सिनेमा से। जैसे हॉलीवुड में बड़े-बड़े डायरेक्टर्स की फिल्म देखने जब आप थिएटर जाते हो ना, तो वहाँ सिनेमा नहीं एक नई दुनिया के दरवाजे खुल जाते हैं। ठीक वैसे ही राजू हिरानी dunki नहीं दुनिया दिखाएंगे, जो शायद रियलिटी से भी ज्यादा पसंद आएगी लोगों को। दो घंटे से ज्यादा रहने का मन करेगा अंदर। dunki की स्पेलिंग डी से शुरू जरूर होती है, लेकिन ई फॉर इमोशंस इसकी असली पहचान होने वाली है, जिसका छोटा सा सैंपल है ये trailer. हाँ, ये बात अलग है कि कुछ लोग बोल रहे हैं कि dunki के इमोशंस आउटडेटेड टाइप के हैं, इस फिल्म को 2023 नहीं 2013 में ही रिलीज करना चाहिए था। भैया एकदम डिसएग्री करती हूँ आपकी इस बात से। आज भी फैमिली के साथ आप 3 Idiots डिस्कस कर सकते हो, पीके पे डिबेट छेड़ सकते हो, मुन्ना भाई पे हंस सकते हो। ठीक वैसे ही dunki एक टाइमलेस फिल्म है यार, इमोशंस कभी नए पुराने नहीं होते। उल्टा मुझे तो trailer फ्रेश लगा, हीरोपंती का जस्ट ऑपोजिट है ये। सच सच बताओ, Pathaan हो या फिर Jawan हो, इन दोनों ट्रेलर्स में आपको shahrukh khan की एक्टिंग में कितनी वेरिएशन दिखी थी? एक जैसा एक्शन, मास, कूल लुक, लेकिन dunki में shahrukh khan गिरगिट की तरह रंग बदल रहे हैं बॉस हर सीन के अंदर। रोमांस के साथ trailer शुरू किया, बाद में कॉमेडी वाले अवतार के दर्शन भी कराए, फिर थोड़ा ड्रामा भी हुआ रोने धोने का, फिर एक्शन अवतार अचानक जाग उठा। एक ही फिल्म में shahrukh khan से इतना सब कुछ ट्राई करवाते हुए मैंने तो आज तक किसी भी डायरेक्टर को नहीं देखा। लास्ट टाइम उनका ऐसा इस्तेमाल डीडीएलजे के अंदर हुआ था और उस फिल्म ने इंडियन सिनेमा की शक्ल बदल दी। अरे आज 30 साल बाद भी थिएटर में शो चलते हैं उसके। लिख के रख लो आप इस बात को। बाकी मूवीज ने शाहरुख को एज ए स्टार स्टैब्लिश किया है, लेकिन dunki उनको एज एक्टर पूरी दुनिया के सामने इज्जत दिलवाएगी। बट एक डर थोड़ा थोड़ा दूर से नजर आ रहा है मुझे, शायद कुछ लोग एग्री भी करेंगे, पता नहीं क्यों, लेकिन लाल सिंह चड्ढा का फोटो बिना बुलाए दिमाग के दरवाजे पे ठक ठक कर रहा है। कोशिश वहां भी कुछ ऐसी थी, एक इंसान की पूरी जिंदगी दिखाना जिसमें कुछ भी नॉर्मल नहीं है, लेकिन आमिर की ओवर परफॉर्मेंस उसको ले डूबी थी। देखो trailer उतना हैपनिंग नहीं है जैसा Jawan और Pathaan का स्टाइल था, क्योंकि शाहरुख यहाँ पे बातों से सब कुछ बता रहे हैं, लातों का काम नहीं है अंदर। हाँ, ये बात थोड़ी मुझे भी अजीब लगी कि SRK को ये भारी आवाज वाला एक्सेंट क्यों दिया गया। ऑनेस्टली ज्यादा सूट नहीं कर रहा उनको और फर्क भी नहीं डालता।
लेकिन उसकी भरपाई इस लास्ट वाले SRK के अनएक्सपेक्टेड लुक ने कर दी। अलग ही लेवल पे पहुंच गया dunki का trailer सिर्फ इस एक स्मार्ट मूव से। ये बंदा बुढ़ा होने का नाम ही नहीं ले रहा, तो ज़बरदस्ती मेकअप से बुढ़ा दिखाना पड़ता है। और आपको तो पता है बुढ़ा शेर कितना खतरनाक होता है। देखा है मैंने काफ़ी लोग प्रे कर रहे थे आफ्टर salaar trailer कि dunki का कंटेंट थोड़ा मीडियोकर निकले तो मज़ा आ जाएगा। भैया आपके लिए सिर्फ दो शब्द है मेरे पास, मोए मोए। आपके पास तो सिनेमा में टेस्ट ही नहीं है। सच्चा सिनेमा लवर यही चाहेगा कि 21 को dunki और 22 को salaar, ये दोनों मूवीज बॉक्स ऑफिस पे दिवाली के पटाखे फोड़ें, ना कि मीम पेजेस की शान बढ़ाएं। जैसे हर कहानी सुनने के बाद पूछते हैं ना मॉरल ऑफ द स्टोरी क्या है, dunki trailer से ये पता चलता है कि ये फिल्म आप विद फैमिली जाओगे, अकेले बिल्कुल नहीं। लेकिन ये तो फिल्म देखने के बाद ही पता चलेगा कि 100 के पीछे एक जीरो और लगेगा या फिर नहीं। राजू हिरानी सर, हर चीज़ का फर्स्ट टाइम होता है, संभाल लेना। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.